तो अभी जो हूँ सुन रहे हैं किसमें यह साउंड आप अभी और्जिनल साउंड वो सुन पा रहे हैं अबी जो आप sound सुन पा रहे हैं, इसको मैंने editing किया है, इसके noise को मैंने cancel किया है, तो दोने में आप different जो है, वो सुन सकते हैं, तो कि जैसे कि आपने पहले audio सुना, जिसमें मैंने noise को cancellation किया है, और एक में जो है मैंने नहीं किया है, दोने में आप different देखा कितना different है, तो आप आप ऐसे ही कैसे अपने audio का noise को cancel कर सकते हैं, इस वीडियो मैं उसका process में बताने वाला हूँ, आपको कोई भी third party application को download करने के जरूरत नहीं है, आप ये काम अपने video editing software में ही कर सकते हो, तो ज्यादा तर लोग अपने video को editing करने के लिए power director और kindmaster application का use करते हैं, तो मैं power director का use करत के दिखाऊंगा, वड़े को एन तक जरूर देखना ये video काफी helpful नहीं आवला है, आप सब के लिए, तो चले वीडियो स्टार्ट करते हैं, तो उसके लिए आपको power direct application में जाना है, आने के बाद, यहापर new project पर आपको click करना है, click करने के बाद, सबसे पहले यहाँ पर आप यहाँ जो है, तो मैं इसको यहाँ पड diezक क लोओंगा, then यह यहाँ जो है यहाँ पर आ जाएगा, उसके बाद यहाँ पर click करने के बाद, यहाँ पर आपको pencil का icon देखेगा, आपको pencil के icon पर click करना है, जैससे pencil का icon पर click करोगे तो यहाँ पर आपके प्र CSUS RAM काДа, Audio Tool का यहाँ पर आपको audio tool में click करना है audio tool में click करने के बाद यहाँ पर आपको beach वाला जो option है denoise का इसके ओपर आपको click करना है जैसे आप इसके ओपर click करोगे तो यहाँ पर आपको strength जो है वो 80 किया हुआ रहेगा तो इसको आपको 100 कर देना है बस आप इतना कर देंगे उसके बाद आप जो है एक बार वीडियो को प्ले करके उसका साउंड को सुनेंगे आपको इतना बहतरेन लगेगा कि आप खुस हो जाएंगे जितना भी नॉइज होगा बहुत ही ज्यादा नॉइज को जो है बते क्यर